फ्रेंड्स जब भी स्ट्रीट फूर्ड काने की बात होती हैं दिमाग में सबसे पहले आ जाता है पानी पूरी, दही पूरी, सेव पूरी, पापड़ी चाट ये सब डिशे सामने दिखने लगते हैं और हम उसे खाते ही हैं जब हम खाने लगते हैं तो एक प्लेट से किसी का मन ने वरता, दो तिन प्लेट तो आराम से चट कर जाते हैं तो क्यों न यही रेसिपी अगर हम घर पे बनाए तो पेट भर के मन भर के खा सकते हैं और बहुत बड़िया भी बनती हैं तो आज यही दो रेसिपीज मैं लेकर आपके लिए तो रेसिपी को देखने के लिए बने रहें वीडियो के एंड तक और अभी तक चानल सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब करके बिल आइकन को ज़रूर दबाएं अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक करें शेयर करें आप कमेंट ज़रूर करें तो चलिए शुर करते हैं आज की रेसिपी और इसके लिए सबसे पहले चाहिए हमें पूरी यानि कि गोलगपई ये मेरे घर के बने हुए है और इसकी रेसिपी मैंने पहल बारिकटी प्यास, बारिकटी हरिधनिया, सेव, मिन्ट चटनी, मिठी दही, इमली की चटनी और बॉल्ड पोटाटो के पीसिस. अब लेंगे हम पापड़ी, जो पूरी ज्यादा फूलती नहीं, उसको हम पापड़ी के लिए अलग रख देते हैं, वही पापड़ी ले रहे हैं, हलके हलके पापड़ियों को डूबो देना है, इमली की चटनी में, ये मिठी इमली की चटनी है, ये भी रेसिपी मेरी अपल है, यूटूब पे, उसका भी लिंक में, डिस्क्रिप्शन में दे दोंगी, सारे पापड़ीयों को हम ने डूबो दिया है, चटनी में, अब उसके उपर सजाएंगे, बॉयल्ड पोटेटोस के तुकड़े, अब डाल देंगे, थोड़ी सी बारी कटी प्यास, सभी के ऊप अब डाल देंगे, मिन्ड चटनी, जिसमें मैंने कॉरियंडर और हारी मिर्च भी डाली है, अब इसके उपर डाल देंगे, इमली की चटनी, अब डाल देंगे, मिठी वाली दही, अब उसके उपर मैं अच्छे डग दोंगी क्यूमिन पाउडर रोस्टेड क्यूमिन पाउडर बहुत बढ़िया लगती है इसके उपर अब डाल दोंगी मैं बारिक सेव ये जीरो नमबर की सेव है ये अक्सर ठेले वाले के पास मिल जाती है अराम से अब सभी के उपर डाल देंगे थुड़ी थुड़ी बारिकटी हरिधनिया अब डाल देंगे रोक सॉल्ट याने की ब्लैक सॉल्ट थोड़ा सच्छे डग देंगे हर पापड़ी पर और लीजिए हमारी पापड़ी चार्ट तयार है तो है ना यह आसान चलिए अब हम बनाएंगे दही पूरी दही पूरी के लिए फूली पूरी पूरी आ ले बीच में उनको होल कर दें अब इसमें हम डालेंगे बॉयल्ड पोटाटोस की तुकड़े या फिर इसकी जगह पे आप मतर भी यूज़ कर सकते हैं बॉयल्ड मतर डाल देंगे हर चटनी अब डाल देंगे थोड़ी थोड़ी इमली की चटनी अब डाल देंगे उसके उपर कटी हुई प्यास अब थोड़ा सा काला नमक चटनी देंगे हर पूरी के उपर अब हम डाल देंगे क्यूमिन पाउडर हर पूरी के उपर डालना है इसको अब डाल देंगे बारिक सेव अब हम इसके उपर डाल देंगे धेर सारा दही क्योंकि ये दही पूरी है तो मेठी दही जाधा चाहिए इसके लिए लेकिन दही पतला ना करे गाडाई रखे और मेठा बनाए तबी ये पूरी क्रिस्पी रहेगी खाते वक्त जाधा पतला बनाएंगे तो पूरी जल्दी गल जाती हैं आप थोड़ी थोड़ी इंडी की चटनी भी डाल रहे हूं मैं उसके उपर अब फिर से डाल देंगे सेव अब उसके उपर हम सजाएंगे हरा धनिया और बिल्कुल टेम्टिंग टेस्ट लाने के लिए डाल रहे हूं मैं थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर लीजी तैयार है दही पूरी और पापडी चाट दोनों डिशेर बहुत ही यम्मी टेम्टिंग और मौट वाटरिंग है आप इसे ज़रूर बना कर देंगे और आप देख चानल सब्सक्राइब नहीं क्या हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाए अगले बार फिर से मेलूंगे एक नहीं रेसिपिक साथ तिल देन बाई